हेलो Friends, मैं राकेश और आज के इस वीडियो में Friends अगेन वोकैब को रूट वर्ड थ्रू याद करेंगे, ठीक है। ये पार्ट नंबर थ्री है, पार्ट नंबर वन और टू upload कर चुके हैं, उसे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। और एक बात Friends की कुछ स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि सर क्लास कब चलती है, तो क्लास डेली आपको साढ़े पाँच बजे शाम को वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। अभी सैटरडे और संडे को वोकैब का वीडियो मिल रही है और शेष दिन ग्रामर सेक्शन को कवर कर रहे हैं, ठीक है। कुछ दिन के बाद आपको दोनों मिलने लगेगा, मतलब वोकैब का डेली बेसिस पर और ग्रामर को भी डेली बेसिस पर मिलने लगेगी। तो आप लोगों को किसी प्रकार की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग ध्यान से पढ़िए और इस चैनल के साथ जुड़िए, ठीक है, विश्वास कीजिए। और उसके बाद चलते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए आज का जो वर्ड है Friends एनस, ठीक है, A double N U S. तो इसका खेल क्या होता है आपको बार बार समझाते हैं कि इसका खेल यही है कि ये किसी भी english वर्ड के बीच में, शुरू में, अंत में कहीं भी रहेगा। ये तो एक तरह से रूट है ना, जिसका हम लोग का सेंस निकालना, क्या निकालना, ईयर होगा। तो एनस का मतलब क्या निकालनी है, सेंस ईयर निकालनी है, ठीक है। तो चलिए वर्ड को देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो वर्ड है एनुअल है, A double N U A L है कि नहीं, इसमें ए डबल एन यू है। तो क्या सेंस निकालना है, ईयर से, वर्ष से संबंधित निकालनी है। तो ये क्या है, एक एडजेक्टिव है। तो एनुअल का मतलब हो गया ईयरली, मतलब क्या हुआ, वार्षिकी। हिंदी इसका क्या हुआ, वार्षिकी। तो एनुअल का मतलब वार्षिकी, बहुत ही सिंपल वर्ड है। एनुअल एग्जाम हम लोग नहीं देते हैं, नहीं देते थे, इंटर में देते थे और मैट्रिक में ये एनुअल एग्जाम। तो एनुअल का मतलब हो गया वार्षिकी, ठीक है। अगला देखिए एनिवर्सरी, बहुत ही अच्छा वर्ड है, ठीक है। एनिवर्सरी क्या है, एक नाउन है जिसका मतलब होता है celebrating of the turn of a year, मतलब साल में जो मनाते हैं हम लोग, ठीक है, तो जिसको हम लोग कहते हैं सालगिरह। तो एनिवर्सरी का मतलब होता, मतलब हुआ सालगिरह, ठीक है। अगला देखिए बाई एनुअल, ठीक है, और इसी से रिलेटेड एक और वर्ड है बाई एनुअल, ठीक है, बाई एनुअल है, ठीक है। तो ये बाई एनुअल है, यहाँ पर बाई एनुअल है, ठीक है। तो दोनों में सेंस समझिए, दोनों का अर्थ समझिए, कंफ्यूज मत होना। इसका मतलब होता है occur occurs two times per year, मतलब एक साल में दो बार जो घटेगी, मतलब जिसको हम लोग कहेंगे छमाही, ठीक है। और ये जो बाई एनुअल है इसका मतलब होता है अकर्स एवरी टू ईयर्स, यानी दो साल में जो घटती है, ठीक है। जैसे एक मेला है, मान लीजिए मेला लग रहा है, और एक मेला है जो कि एक साल में दो बार लग रहा है, ठीक है, उसको हम लोग कहेंगे बाई एनुअल। और एक मेला एक ऐसा है जो कि दो साल में ही एक बार लग रहा है, ठीक है, यहाँ एक साल में दो बार और इसमें दो साल में एक बार, तो ये हो गया बाई एनुअल और ये हो गया बाई एनुअल। आई बात समझ में? तो बाई एनुअल और बाई एनुअल कंप्लीट, ठीक है। अगला देखिए सेंटी एनियल, तो सेंटी सेंटी सेंटेनियल का मतलब होता है हंड्रेड ईयर्स, ठीक है। तो सेंटेनियल का मतलब हंड्रेड ईयर्स, इसका मतलब हुआ शताब्दी कहते हैं या तो सौ साल का कहते हैं, ठीक है। अगला है पर एनियल। पर एनियल एक क्या है, एडजेक्टिव, इसका मतलब होता है continuing throughout the years, मतलब कंटिन्यू में एक तरह से इसको कह सकते हैं सदाबहार या बारह मासी भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। कोई कोई पेड़ ऐसा रहता है, अमरूद का पेड़, अमरूद का पेड़ जो कि सालों साल फल देते रहती है, उसको बारह मासी कहते हैं ना, बारह मासी फल है, ठीक है, बारह मासी अमरूद है ये, तो उसको हम लोग क्या कहें, क्या कहेंगे, पर एनियल, ओके।
अगला देखिए एन्यूटी। एन्यूटी क्या है, एक नाउन है, इसका मतलब होता है amount of money paid yearly, मतलब साल में जो पेड किया जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, वार्षिक वेतन कहते हैं। तो एन्यूटी का मतलब हो गया वार्षिक वेतन, ठीक है। अगला देखिए एनल्स। एनल्स एक नाउन है, इसका मतलब होता है historic events recorded year by year, यानी साल प्रति साल जो क्या किया जाता है, हिस्टोरिक इवेंट को जो रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। मतलब इस, इसका हिंदी अगर हम लोग निकालेंगे तो इसका हिंदी होगा वार्षिक वृतांत, ठीक है। तो एनल्स का मतलब हो गया वार्षिक वृतांत, ओके। चलिए दूसरा वर्ड देखिए, दूसरा वर्ड है फ्रेंड्स यहाँ पर एक्वा, ए क्यू यू ए। इसका भी खेल क्या है, तो इसका खेल वही है कि कहीं भी इंग्लिश वर्ड में रहेगा तो उसका सेंस क्या निकालना है, वाटर, यानी रिलेटिंग टू वाटर, वाटर से रिलेट कर देना है इसको, ठीक है। तो चलिए वर्ड को देखिए, यहाँ पर देखिए एक्यूडक्ट। तो एक्यूडक्ट क्या है, एक नाउन है, इसका मतलब है channel that carries large amount of water, मतलब बहुत सारे वाटर को क्या करता है, कैरी करता है, मतलब एक तरह से कृत्रिम जल सेतु है, एक बड़ा सा इस प्रकार है पुल बना हुआ, उसमें बहुत सा क्या है जल है, तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्यूडक्ट कह सकते हैं। इसका मतलब कृत्रिम जल सेतु है, तो एक्यूडक्ट का मतलब हो गया कृत्रिम जल सेतु, ठीक है। अगला देखिए, अगला है एक्यूलंग। एक्यूलंग क्या है, एक्यूलंग एक नाउन है, इसका मतलब होता है breathing equipment for under water swimming और डाइविंग, मतलब जो गोताखोर जो लगाए हुए रहते हैं, लगा लेते हैं मास्क, मास्क के रूप में जो ऊपर मुंह में जो लगा लेते हैं, ठीक है, और उसको लगाकर नीचे जाते हैं, कहाँ जाते हैं, तो अंदर डुबकी लगाते हैं, तो जो इक्विपमेंट वहाँ पर लगाया उसको हम लोग कह सकते हैं श्वसन उपकरण भी इसको कहते हैं, कहेंगे हिंदी में, ठीक है। तो एक्यूलंग का मतलब हो गया श्वसन उपकरण, मतलब एक ऐसा उपकरण है जिसको कि हम लोग स्विमिंग में या तो डाइविंग में गोताखोर लोग क्या करते हैं, अपने ऊपर मुंह के ऊपर लगाते हैं ताकि उससे क्या कर सके, सांस ले सके, ठीक है, यानी एक तरह से श्वसन उपकरण हो गया, ठीक है। तो एक्यूलंग का मतलब है श्वसन उपकरण, ओके। अगला है एक्वेरियम। क्या है, एक नाउन है, इसका मतलब है एन आर्टिफिशियल पॉन्ड और tank of water where live water animals and water plants are kept, यानी जिसमें कि वाटर प्लांट या तो वाटर एनिमल्स जो जीव जल जीव है या तो जल जलीय पौधा जो है जिसमें जहाँ पर रहता है, जिसमें रखी जाती है या, या जिसमें हम लोग मछली को पालते हैं, सिंपल वर्ड है। एक्वेरियम का मतलब होता है मछली शाला, ठीक है। तो एक्वेरियम का मतलब क्या होगा, मछली शाला, या तो जिसमें कि हम लोग जल जीव को पालते हैं या रखते हैं उसे, ठीक है। तो एक्वेरियम का मतलब हो गया एक तरह से मछली शाला, ठीक है, बहुत मछली शाला ये देगा बहुत जगह आंसर इसका, ठीक है। अगला देखिए एक्यूप्लेन। एक्यूप्लेन क्या है, एक नाउन है, इसका मतलब है wide boat that is towed by a motor boat, यानी जिसको कि हम लोग मोटर बोट से घसीटते हैं, टॉड का मतलब घसीटना होता है, ठीक है। जैसे देखिए कहीं कहीं समुद्र में, समुद्र बोले, समुद्री जो जहाँ पर है उसमें क्या रहता है कि इस प्रकार का इसके ऊपर जो मैन है इसके ऊपर रहेगा और इसको बांध दिया जाता है मोटर बोट से, ठीक है। मोटर बोट आगे आगे और ये पीछे पीछे, ठीक है। तो ये जो है इसको ही हम लोग कहते हैं एक्वा प्लेन, ठीक है, एक्वा प्लेन। इसको गूगल पर कर लीजिएगा, पूरी तरह से आपको चित्र दिखा दिया जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार रहेगा कि इधर मोटर बोट रहेगा और इसको बांध दिया जाएगा। यहाँ पर एक तरह से ये प्लेट रहता है, ठीक है, प्लास्टिक का प्लेट रहता है या तो लकड़ी का भी हो सकता है, और इसके ऊपर एक आदमी रहेगा और इसको ये पकड़े हुए रहता है और मोटर बोट आगे आगे रहता है, इसके पीछे पीछे ये पानी पर तैरते हुए जाएगा, ठीक है। मतलब एक तरह से मजा लेने वाला उपकरण है एक तरह से, ठीक है। तो एक्वा प्लेन का मतलब है wide boat that is towed by a motor boat, okay. अगला अगला है एक्वेटिक। एक्वेटिक क्या है? एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब ग्रोइंग और लिविंग इन वाटर, ठीक है, ग्रोइंग और लिविंग इन वाटर यानी जो कि वाटर में रहता है, जिसको हम लोग क्या कहेंगे? जल जीव कहेंगे। तो एक्वेटिक का मतलब हो गया जल जीव, ठीक है। अगला देखिए एक्वामेरिन, ठीक है, एक्वामेरिन एक नाउन है, इसका मतलब है pale blue to light greenish blue, ठीक है, इसका मतलब होता है नील हरित रंग, ठीक है, नील हरित रंग, समझ रहे हैं। अगला देखिए एक्वानॉट। एक्वानॉट का मतलब a scuba diver, scuba diver का मतलब गोताखोर, जो कि पानी में गोता लगाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? एक्वानॉट, ठीक है। तो एक्वानॉट का मतलब हो गया गोताखोर। अगला देखिए एक्वेरिस्ट। एक्वेरिस्ट का मतलब a person who take care of an aquarium, मतलब एक्वेरियम का जो देखभाल करता है, जिसको हम लोग कह सकते हैं जलवादी, मतलब एक तरह से प्रेमी हो गया जो जल जीव का देखभाल करता है, ठीक है, जल जीव का प्रेमी, प्रेमी भी इसको कह सकते हैं या जलवादी कह सकते हैं, ठीक है। तो एक्वेरिस्ट का मतलब हो गया जलवादी। ओके फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं पर लास्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर जरूर कीजिए फ्रेंड, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।